नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
तेज आंधी और बारिश से अस्त व्यस्त हुआ शहर, जगह जगह पेड़ गिरने से मची अफरा तफरी। bhagalpur में अचानक आई आंधी से बिजली पोल सहित ट्रांसफार्मर हुए क्षतिग्रस्त, बिजली हुई गुल। अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस को लेकर न्यायिक पदाधिकारियों ने नशा नहीं करने का लिया शपथ, पुलिस केंद्र से निकाली गई जागरूकता रैली। वर्चस्व की लड़ाई को लेकर बमबाजी से दहला bhagalpur सकुल्ला चकीला का कुख्यात अपराधी इम्तियाज को पुलिस ने किया गिरफ्तार। और तेरह जुलाई को राष्ट्रीय लोक अदालत का होगा आयोजन, जिला जज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जानकारी। और अब खबरें विस्तार से। एक ओर जहां बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली, वहीं दूसरी ओर तेज आंधी के कारण शहर के कई जगहों पर पेड़, बिजली पोल एवं ट्रांसफार्मर गिरने से जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया। bhagalpur के घूरन पीर बाबा रोड में पेड़ गिरने से ट्रांसफार्मर क्षतिग्रस्त हो गया और आवागमन पूरी तरह से ठप हो गया। इसके अलावा तिलका मांझी रोड स्थित जिला अतिथि गृह के समीप पेड़ गिरने से स्कॉर्पियो गाड़ी क्षतिग्रस्त हो गया। डी एम आवास के समीप ग्यारह हजार वोल्ट का तार टूटकर गिरने से लोगों को काफी परेशानी हुई और आवागमन प्रभावित हो गया। एस पी ऑफिस के पास पेड़ गिरने से जाम की स्थिति उत्पन्न हो गई। तेज आंधी और बारिश की वजह से शहर कुछ घंटों के लिए थम गया। मौसम के बदलते मिजाज के साथ अचानक तेज आंधी बारिश के कारण bhagalpur समेत आसपास के क्षेत्रों में लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली। तेज धूप और उमस भरी गर्मी से परेशान शहरवासियों ने बारिश का जमकर लुत्फ उठाया और सड़कों पर बाइक चालक एवं युवा बारिश में मस्ती करते दिखे। बुधवार की दोपहर अचानक जोरदार बारिश से जहां शहर के फ्लैक्स बैनर उड़ गए, वहीं धूल भरी आंधी से लोगों को परेशानियों का भी सामना करना पड़ा। bhagalpur समाहरणालय मुख्य द्वार पर जल जमाव से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा।
पेड़ तो बहुत जगह गिरा हुआ है, लेकिन देखिए दो ढाई घंटे से हम लोग जो है कि यहाँ पे फंसे हुए हैं और इसका अभी तक कुछ कोई प्रशासन भी नहीं दिखाई दे रहा है। गाड़ी पे पेड़ गिरा हुआ है, ना हटाने की कोई सुविधा है। स्मार्ट सिटी बनने जा रहा है, बताइए इसके बारे में अब क्या, इससे ज़्यादा सामने है सब कुछ।
आए दिन बरसात के सीजन में जब भी तूफान आंधी आती है पेड़ गिरते रहते हैं। कुछ लोग तो इसमें दब के मर भी चुके हैं। यही स्मार्ट सिटी का नज़ारा है। देखिए एक घंटे से लोग परेशान है, न ट्रैफिक के लिए कोई पुलिस का व्यवस्था, न न कोई आदमी है कि पेड़ को रास्ते से हटाया जाए।
और लोग कहते हैं कि स्मार्ट सिटी है, यहाँ नगर निगम में खुद आपस में टकराव है। आए दिन कभी नगर आयुक्त से झगड़ा होता है, कभी किसी वार्ड काउंसलर से झगड़ा होता है।
जिलाधिकारी प्रणव कुमार ने गर्मी से बच्चों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव की संभावनाओं को देखते हुए जिले के सभी सरकारी एवं गैर सरकारी स्कूलों, आंगनवाड़ी केंद्रों एवं निजी कोचिंग संस्थान का पठन पाठन सोमवार से शनिवार तक स्थगित करने का आदेश जारी किया है। डी एम ने जिला शिक्षा पदाधिकारी, आई सी डी एस के डी पी ओ, सर्व शिक्षा अभियान को bhagalpur की सीमाओं में सटे सभी माध्यमिक, उच्च माध्यमिक एवं प्राथमिक विद्यालय में आदेश के पालन को सुनिश्चित करने को कहा है। bhagalpur व्यवहार न्यायालय परिसर में जिला एवं सत्र न्यायाधीश ए के पांडे ने अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस के अवसर पर बुधवार को न्यायिक पदाधिकारियों, अधिवक्ताओं एवं कोर्ट कर्मियों को शराब, तंबाकू समेत किसी भी प्रकार के नशे के सेवन नहीं करने की शपथ दिलाई। जिला जज ने कहा कि नशा सामाजिक, आर्थिक और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। सब जज प्रवाल दत्ता ने शपथ पत्र पढ़कर शराब एवं तंबाकू सेवन नहीं करने की शपथ दिलाई और कहा कि अपने साथ अपने परिजनों, मित्रों और समाज के लोगों को भी नशीले पदार्थों को सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित करें। मौके पर काफ़ी संख्या में कोर्टकर्मी, अधिवक्ता एवं न्यायिक पदाधिकारी मौजूद थे। वहीं पुलिस केंद्र से नशा निषेध दिवस को लेकर जागरूकता रैली निकाली गई, जिसमें काफ़ी संख्या में पुलिसकर्मी शामिल हुए। bhagalpur में अपराधियों का मनोबल लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि मंगलवार को जहां दिन दहाड़े लूट की घटना हुई थी, वहीं आज मोदीनगर सकुल्ला चक इलाके में वर्चस्व की लड़ाई को लेकर टिंकू मियां गिरोह के लोगों ने इलाके में दहशत फैलाने के लिए जमकर बमबाजी और गोलीबारी की। इस घटना में तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं घटना को लेकर सिटी डी एस पी राजवंश सिंह ने कहा कि घटना में शामिल टिंकू मियां के भाई कुख्यात इम्तियाज को गिरफ्तार कर लिया गया है। डी एस पी ने कहा कि दहशत फैलाने के उद्देश्य से घटना को अंजाम दिया गया था। bhagalpur जिला एवं सत्र न्यायाधीश ए के पांडे ने सिविल कोर्ट परिसर स्थित अपने कार्यालय कक्ष में बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिला जज ने राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकार के निर्देश पर bhagalpur समेत देश भर में कानूनी विवादों के निपटारे के लिए राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन करने की बात कही। जिला जज ने आगामी तेरह जुलाई को bhagalpur में आयोजित राष्ट्रीय लोक अदालत के लिए लोगों के बीच प्रचार प्रसार करने के साथ अधिक संख्या में लोग इसका लाभ ले, इसके लिए हर संभव प्रयास करने की बात कही। वहीं डी एल एस ए के प्रभारी सचिव प्रवाल दत्ता ने कहा कि राष्ट्रीय लोक अदालत में बैंक, बी एस एन एल, बिजली, बीमा कंपनी समेत कई विभागों के मामले का निपटारा दोनों पक्षों के सामने किया जाता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में C J M, A D J, city S P Sushant Kumar समेत कई न्यायिक पदाधिकारी मौजूद थे।
है कि हमारे सेक्रेटरी साहब ने बताया कि बैंक के लोग रिजिड हो जाते हैं, सबकी अपनी अपनी सीमाएं हैं।
उन सीमाओं के तहत जो हमने अलग अलग लोगों से मीटिंग इस वजह से किया कि हम उसको भी समझ सकें और उनको ये अनुरोध कर सकें कि मैक्सिमम बेनिफिट हम लोग थोड़ा लिबरल होकर के अगर आते हैं इस प्लेटफॉर्म पे, ताकि bhagalpur की जनता या बिहार की जनता हमारी जो इस लोक अदालत में आकर के अपना केस का निपटारा कराना चाहती है उसको अधिक से अधिक लाभ मिल सके। इसलिए वो उदारतापूर्वक अपनी सीमाओं में रह करके अगर इस पर वो करते हैं, समझौता करते हैं, और उसका मकसद भी यही है कि हम लोग देखिए एक टेबल प्रदान करते हैं कि हम दोनों पक्ष को एक साथ बैठाते हैं। लोक अदालत में दोनों पार्टी एक साथ बैठती है और कोशिश करती हैं, जैसा कि सेक्रेटरी साहब ने बताया कि पीठासीन पदाधिकारी अनुभवी लोग होते हैं, हम लोग भी उस पर सुपरविजन भी रखते हैं और कोशिश ये करते हैं कि पक्षकार का मामला सुलझ जाए जब तक कि बहुत बड़ी कोई ऐसी अड़चन ना हो।
आज का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो हमारे माननीय जिला एवं सत्र न्यायाधीश, जो कि जिला विधिक सेवा प्राधिकार के चेयरमैन भी होते हैं, उनके निर्देशानुसार उन्होंने एक ऐसा मीटिंग का आयोजन किया है आप लोग के साथ, जिसको हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कह सकते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य हम लोग का है कि हम लोग आने वाले जो तेरह जुलाई को लोक अदालत है उसका व्यापक प्रचार प्रसार मीडिया भाई बंधुओं के माध्यम से हम लोग करें। आप लोगों से मेरा यही गुजारिश होगा कि इसका आप लोग अपने जो भी जिस माध्यम से भी हो, प्रिंट मीडिया का हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हो, आने वाले सभी दिनों में आज से लेकर तेरह जुलाई तक निरंतर अंतराल में कुछ न कुछ आप लोग इस लोक अदालत के बारे में निकालते रहें।
bhagalpur पुलिस लाइन में कानून के रखवाले ही कानून को तोड़ते नजर आए। दरअसल मामला मंगलवार को बिहार के मेंस एसोसिएशन के चुनाव का है, जहां बुधवार को मतों की गिनती के दौरान पुलिस केंद्र में चुनाव लड़ रहे दो गुटों के बीच झड़प हो गई और दोनों गुट एक दूसरे को देख लेने और गाली गलौज के साथ मार देने की धमकी दे रहे थे। वहीं हंगामा बढ़ता देख मौके पर पहुंचे सिटी एस पी सुशांत कुमार सरोज ने दोनों पक्षों को समझा बुझाकर शांत कराया।
आज अंतर्राष्ट्रीय नशा मुक्ति दिवस है, उसी के आलोक में हम लोग सुबह में प्रभात फेरी निकाले थे, जिसमें नशा के विरुद्ध कई प्ले कार्ड लगाए गए थे और हम लोग शाम को भी पुलिस के अंदर में कार्यक्रम रखे हैं, ताकि उस कार्यक्रम के माध्यम से हम पुलिस को अवेयर करेंगे और पुलिस के माध्यम से जो आम जनता है उसको अवेयर करेंगे कि नशा पान से क्या क्या हानियाँ होती हैं। और बिहार में तो अभी बिल्कुल ये अवैध है और हम चाहते हैं कि इस कार्यक्रम के माध्यम से हम सभी को जागरूक करें।
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए silk TV के साथ।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं silk TV. जिले में भीषण गर्मी और गंभीर बिजली संकट से शहरवासी त्रस्त हैं। पर्याप्त बिजली आपूर्ति के बाद भी शहरवासी को बिजली नहीं मिल पा रहा है, जिसके कारण लोगों को दैनिक कार्यों में काफ़ी परेशानियां झेलनी पड़ती है। शहर में गंभीर होते बिजली संकट को लेकर पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर ने बुधवार को विद्युत विभाग के अधीक्षण अभियंता श्री राम सिंह से मुलाकात की। इस दौरान डॉक्टर शेखर ने चौबीस घंटे विद्युत आपूर्ति करने और लो वोल्टेज की समस्या दूर करने के साथ जर्जर तार एवं बिजली पोल बदलने, ट्रांसफार्मर की क्षमता बढ़ाने से संबंधित आवेदन अधीक्षण अभियंता को सौंपा और अविलंब समस्या समाधान करने की मांग की।
देखिए, जैसे जैसे bhagalpur में गर्मी का प्रकोप बढ़ रहा है, यहाँ पर बिजली की समस्या भी वैसे ही विकराल होते जा रही है और इससे आम जनमानस इतनी त्राहिमाम है जिसकी कोई कल्पना नहीं की जा सकती है। एक तो गर्मी बेतहाशा, ऊपर से दस से बारह घंटे बिजली मिलना, रात भर कई इलाकों में बिजली गुम रहती है, तो इसमें बहुत आम लोग परेशान हैं। उसी को लेकर आज हम लोग यहाँ पर डी जी एम से मिलने के लिए आए। हमारी प्रमुख मांग यही है कि सरकार जब बिजली पर्याप्त मात्रा में bhagalpur शहर को उपलब्ध करा रही है, सबौर ग्रिड को अस्सी मेगावाट बिजली मिल रही है, तो शहरवासियों को भी कम से कम चौबीस बाईस से चौबीस घंटे बिजली जरूर मिलनी चाहिए।
bhagalpur व्यवहार न्यायालय के ए डी जे प्रथम सविशेष न्यायाधीश पॉक्सो की अदालत में बुधवार को bhagalpur के हवाई अड्डा सचितानंद नगर निवासी राम मंडल को फोर पॉक्सो एक्ट के तहत आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। विशेष न्यायाधीश पॉक्सो कुमुद रंजन सिंह ने राम मंडल पर पच्चीस हजार जुर्माना लगाया और जुर्माना नहीं देने पर छह माह की अतिरिक्त सजा की बात कही। दरअसल मामला सात मई दो हज़ार सत्रह का है, जब शंकरपुरा दियारा में नाबालिग से राम मंडल और अशोक मंडल ने दुष्कर्म किया और घटना की जानकारी किसी को नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी थी। घटना की शिकायत दस मई को नाथनगर थाने में दर्ज कराया गया था। लोक अभियोजक पॉक्सो शंकर जयकिशन मंडल ने कहा कि सुनवाई और गवाही के बाद कोर्ट ने पच्चीस जून को राम मंडल को दोषी करार दिया था, जबकि छब्बीस जून को आजीवन कारावास और पच्चीस हजार जुर्माना की सजा सुनाई गई है।
आज अभियुक्त राम मंडल को विशेष न्यायाधीश पॉक्सो कोर्ट के द्वारा आजीवन कारावास की सजा सुनाई। उसके द्वारा जो है नाबालिग के साथ बलात्कार किया गया था, जो शंकरपुर दियरा में अशोक मंडल के खेत पर अपने माँ पिताजी के साथ मकई काटने के लिए गई हुई थी, जो रात में वहीं सोई थी अपने माँ पिताजी के साथ, और रात में ही ये अभियुक्त राम मंडल और अशोक मंडल दोनों मिलके उसको मुंह दाब करके उठा के मंगई मकई के खेत में ले गए और मकई के खेत में ले जाकर उसके साथ बारी बारी से बलात्कार किए और बलात्कार करने के बाद उसको धमकी दिए कि अगर किसी को बताओगी तो तुमको जान से मार देंगे, और ये कहकर वो वहाँ से भाग गए। और नाबालिग बाद में किसी तरह अपने माँ बाबूजी के पास पहुँची, फिर अस्पताल में इलाज हुआ। इलाज में जो है वो उसका अस्पताल में ही बयान हुआ था और दस पाँच सत्रह को ये रजिस्टर्ड हुआ। धारा तीन सौ छिहत्तर डी एवं फोर पॉक्सो में फोर पॉक्सो में अभियुक्त राम मंडल को दोषी पाया गया था, जिसमें कि पच्चीस छः अठारह पच्चीस छः उन्नीस को इसको दोषी पाया गया था और आज उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई।
Bhagalpur Muslim minority degree college में विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्र छात्राओं के बीच निःशुल्क पुस्तक वितरण किया गया। जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी राहुल कुमार, प्राचार्य डॉक्टर सलाउद्दीन अहसन एवं सचिव मुकर्रम अली खान ने संयुक्त रूप से एस एस सी, रेलवे एवं बैंकिंग प्रतियोगी परीक्षा से जुड़ी पुस्तक बांटे। जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी ने बताया कि मुस्लिम कॉलेज में निःशुल्क कोचिंग भी चलाया जाता है, जिसमें प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कराई जाती है। मौके पर सैयद सरवर अली हाशमी, डॉक्टर तनवीर आलम समेत कई गणमान्य मौजूद थे। हाईकोर्ट के निर्देश पर बुधवार को कटोरिया बाजार में अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया गया। इस दौरान वर्षों से सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा जमाए दुकानदारों को हटाया गया। अभियान का नेतृत्व एडिशनल एस पी मदन कुमार आनंद और सी ओ शशि भूषण प्रसाद ने संयुक्त रूप से किया। जानकारी के अनुसार हाईकोर्ट के निर्देश पर बांका डी एम कुंदन कुमार ने कटोरिया बाजार को अतिक्रमण मुक्त कराने का निर्देश जारी किया था। कार्रवाई में कई थानों की पुलिस के अलावा भारी संख्या में मजदूर शामिल थे।
जमीन था जिसमें कि C W J C matter था और हाई कोर्ट का आदेश था। हाई कोर्ट के आदेश के बाद अंचल अधिकारी कटोरिया द्वारा एक आदेश निकाला गया था, जिसका कि नोटिस भी जो इंक्रोच किए थे उन पर किया गया था। और आज खाली करने की कार्रवाई की जा रही है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के ड्रीम प्रोजेक्ट सात निश्चय योजना में लगातार गड़बड़ी सामने आ रही है। दो वर्ष पूर्व शुरू किए गए बोरिंग का कार्य अब तक पूरा नहीं हो पाया है। बांका अमरपुर थाना क्षेत्र के सिमरपुर गांव में जल नल योजना में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए ग्रामीणों ने जमकर प्रदर्शन किया। ग्रामीणों ने कहा कि दो वर्ष पूर्व वार्ड सदस्य बीरू तांती ने बोरिंग कराया था, लेकिन अब तक पानी नहीं मिला। जिसके बाद ग्रामीण ने इसकी शिकायत जिलाधिकारी से की, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं होने से ग्रामीण का आक्रोश बढ़ता जा रहा है। ऐसे में बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी जल नल योजना धरातल पर उतरने से पहले ही दम तोड़ती नजर आ रही है। स्नातक पार्ट थ्री की परीक्षा के एडमिट कार्ड के लिए छात्रों से की गई अवैध उगाही को लेकर तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय प्रशासन ने महादेव सिंह कॉलेज के प्राचार्य और वर्सर को शो कॉज किया है।
कुलपति प्रोफेसर लीला चंद्र साहा ने कहा कि छात्रों से अवैध वसूली का मामला संज्ञान में है और विश्वविद्यालय प्रशासन गंभीर है। हम आपको बता दें कि सोमवार को bhagalpur के महादेव सिंह कॉलेज में एडमिट कार्ड देने के नाम पर छात्र छात्राओं से पैसे लेते हुए कॉलेज के कर्मचारी की तस्वीर SILK TV के कैमरे में कैद हुई थी, जिसके बाद मामला प्रकाश में आते ही प्रति कुलपति और रजिस्ट्रार ने कार्रवाई करने की बात कही थी।
विश्वविद्यालय ने शो कॉज पूछा है प्राचार्य महादेव सिंह कॉलेज को और गवर्निंग बॉडी को भी हमने लिख के दिया है। ऐसे कर्मचारी जो छात्रों का दोहन करते हैं एडमिट कार्ड देने के नाम पर, उस पर कार्रवाई करें और दो दिनों के भीतर कार्रवाई करके विश्वविद्यालय को सूचित करें। चूँकि एफिलिएटेड कॉलेज में विश्वविद्यालय डायरेक्ट हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, वहाँ की गवर्निंग बॉडी उसके सर्वोपरि होती है। हमने गवर्निंग बॉडी को डायरेक्शन दिया है और प्राचार्य को भी शो कॉज किया है। वो कार्रवाई उन्हें करनी है, करके विश्वविद्यालय को सूचित करना है। अगर वो कार्रवाई नहीं करेंगे फिर विश्वविद्यालय आगे उचित निर्णय होगा, वो उचित निर्णय लेगी।
Banka के अमरपुर थाना परिसर में थाना प्रभारी अनिल कुमार की अध्यक्षता में शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। इस दौरान बैठक को संबोधित करते हुए एस डी एम मनोज कुमार चौधरी ने कहा कि सभी लोग आपसी मतभेद भुलाकर भाईचारे के साथ रहें। वहीं मुख्यालय डी एस पी संजय कुमार ने समाज में अशांति फैलाने वाले असामाजिक तत्वों की पहचान कर थाने को सूचना देने की बात कही। संजय कुमार ने कहा कि सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। बैठक में मौजूद कई लोगों ने भी अपने अपने सुझाव दिए। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के सीनेट हॉल में वेतन विसंगति को दूर करने एवं अन्य मामलों को लेकर उपेंद्र प्रसाद यादव की अध्यक्षता में चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी संघ की बैठक हुई। बैठक में बिना सुविधा वाले क्वार्टर में रहने वाले कर्मचारियों के वेतन से कटौती नहीं किए जाने और कर्मचारियों की समस्याओं को लेकर विचार विमर्श हुआ। संघ की बैठक में कर्मचारियों ने वर्ष दो हज़ार बारह के तत्कालीन कुलपति के आदेश को भी रखा, जिसमें चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी के आवास की स्थिति को देखते हुए किराया वसूली नहीं करने का आदेश पारित किया गया था। वहीं सीनेट सदस्य संघ के सचिव बलराम सिंह ने कहा कि मांग पूरी नहीं होने पर आंदोलन किया जाएगा।
आज का बैठक में साल का आय व्यय देना है संघ का। उसके बाद चतुर्वर्गीय कर्मचारी का जो आवास भत्ता काटने का निर्णय लिया गया है, उस मुद्दा पर विशेष रूप से चर्चा होगा, क्योंकि आवास जो जिस कर्मचारी को आवास आवंटन हुआ है, वो टीचर संपर्क का आवास जो आवंटन हुआ उस कर्मचारी का कटना चाहिए। और जिन जिन कर्मचारी को रिजेक्ट डिपार्टमेंट था उसमें रहने के लिए दिया गया सुरक्षा के दृष्टि में, उस कर्मचारी का काट रहा है। ये इससे पहले ही उसको रद्द अधि कर दिया, कैंसिल कर दिया गया था।
bhagalpur मौलाना चक स्थित मदरसा जामिया शाहबाजिया में बुधवार से हाफिज के नए सत्र की पढ़ाई शुरू हो गई। खानका शाहबाजिया के सज्जादा नशी सैयद शाह मोहम्मद इंतखाब आलम शाहबाजी ने मदरसा के छात्रों को कुरान की आयात पढ़ाई और लगनशील होकर पढ़ाई करने की बात कही। वहीं सत्र दो हज़ार उन्नीस बीस में दाखिला लेने वाले छात्रों को मदरसा के शिक्षकों ने नियम कानून का पाठ पढ़ाया। मौलाना फारूक आलम अशरफी ने कहा कि अरबी और फारसी के साथ यहां अंग्रेजी और कंप्यूटर की भी पढ़ाई कराई जाएगी। मौके पर कारी जाकिर हुसैन समेत मदरसा के कई शिक्षक मौजूद थे।
आज से मदरसा जामिया शहबाजिया के नए सेशन का आगाज़ हुआ है, जिसमें तकरीबन सौ बच्चों की पढ़ाई शुरू हुई है। इसमें कुरान पाक हिफ्ज़ करने वाले बच्चे भी हैं और अरबी फ़ारसी पढ़ने वाले बच्चे भी हैं। साथ ही साथ उनके लिए अंग्रेज़ी और मैथ को और कंप्यूटर को लाज़मी तौर पर पढ़ाया जाएगा और ये सिलसिला चलता रहेगा आने वाले रमज़ान तक, क्योंकि रमज़ान में लंबी छुट्टी होती है, तातील कलां जिसे लंबी छुट्टी कहा जाता है, तो रमज़ान तक ये सिलसिला चलता रहेगा और इस तरह से ये पढ़ाई चलती रहेगी। बीच में हाफ ईयरली एग्ज़ामिनेशन यानी शशमाही इम्तिहान भी होगा, फिर उसके बाद सालाना इम्तिहान होगा रमज़ान से पहले, और इस तरह से ये साल मुकम्मल होगा।
और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
तेज आंधी और बारिश से अस्त व्यस्त हुआ शहर, जगह जगह पेड़ गिरने से मची अफरा तफरी। bhagalpur में अचानक आई आंधी से बिजली पोल सहित ट्रांसफार्मर हुए क्षतिग्रस्त, बिजली हुई गुल। अंतर्राष्ट्रीय नशा निषेध दिवस को लेकर न्यायिक पदाधिकारियों ने नशा नहीं करने का लिया शपथ, पुलिस केंद्र से निकाली गई जागरूकता रैली। वर्चस्व की लड़ाई को लेकर बमबाजी से दहला bhagalpur सकुल्ला चकीला का कुख्यात अपराधी इम्तियाज को पुलिस ने किया गिरफ्तार। और तेरह जुलाई को राष्ट्रीय लोक अदालत का होगा आयोजन, जिला जज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जानकारी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए silk TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।